हैप्पी क्या है दिखा तो दो। अरे वाह।
हेलो my YouTube की ब्यूटीफुल सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ। तो मॉर्निंग मॉर्निंग का टाइम है और मैं यहीं से अपना वीडियो स्टार्ट करती हूँ, नया ब्लॉग स्टार्ट करती हूँ, मीन्स मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के टाइम से। तो यहाँ मैं अपने लिए बना रही थी सैंडविच। तो मेरे पास रखे थे <clears throat> आलू, मीन्स आलू की सब्ज़ी मैंने बनाई थी। तो मैंने बस उसमें दो ब्रेड में उसमें ग्रीन चटनी लगा के और उसको फिल कर दिया था और बस यही मैं आज खाने वाली हूँ। यही है मेरा ब्रेकफास्ट। और डेली ऐसा होता है ना कि मुझे बहुत मन करता है कुछ डिफरेंट बनाने का, बट फिर ब्रेड रखी देखती हूँ तो आलस आ जाता है और सोचती हूँ चलो इसमें ही काम चला लेते हैं। तो यहाँ मैंने दे दिया था kabir को। kabir की आज तबीयत ठीक नहीं थी तो इसलिए उसे स्कूल नहीं भेजा था। और यहाँ ये खा रहा है, then मैं अपने लिए भी सेम चीज़ बनाने वाली हूँ। और यहाँ मैंने रेडी कर ली थी चाय, अब चाय मैं निकाल लूँगी और मैंने भी अपने लिए यहाँ एक सैंडविच रेडी कर लिया था।
तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, आजकल kabir के बड़े मज़े हो रहे हैं बिकॉज़ लंच में आजकल मैं डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़ बना रही हूँ और जो आप लोगों के साथ मैं शेयर भी करती हूँ शॉर्ट्स में। और इसी वजह से मेरे को डेली सोचना पड़ता है कि क्या डिफरेंट चीज़ बनाऊँ। पहले तो ऐसा होता था कि मैं रिपीट भी कर देती थी, बट अब मैं वीडियो की वजह से डिफरेंट चीज़ें बना रही हूँ और आप लोगों को वो कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो finally after having my breakfast, जो कि मैंने आज काफ़ी लेट किया था, तो उसके बाद मैं अपने हाथों पे लगा रही थी मेहंदी, बिकॉज़ मैंने ये डिज़ाइन कहीं नेट पे ऐसे ही स्क्रॉल करते टाइम देखा और मुझे बड़ा अच्छा लगा, तो आई थॉट कि क्यों ना ट्राई किया जाए। तो बस मैं ऐसे ही टाइम पास कर रही थी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ख़रीदा था एक बॉक्स जो कि मैंने ऑर्डर किया था मीशो से, और वो काफ़ी मल्टी यूटिलिटी वाला बॉक्स है। तो, तो मेरे पास काफ़ी सारी इमिटेशन jewellery है और मैं ना जब मुझे कहीं जाना होता है या फिर कहीं मेरे को रेडी होना होता है तो मुझे जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो मिलती ही नहीं है। तो आई थॉट कि उस बॉक्स में मैं अच्छे से इसको arrange कर लूँगी और जब भी मुझे कहीं जाना होगा तो मैं आराम से उसे सर्च कर सकती हूँ, देख सकती हूँ। तो अगर आपको लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। काफ़ी यूटिलिटी वाली चीज़ है, अराउंड 150 या 160 के अराउंड इसका प्राइस है और आप लोगों को परचेज़ करना है तो you can purchase from there. और यहाँ पे देखिए <clears throat> ये सारी चीज़ें मैं देख रही थी कि मुझे क्या इसमें रखना चाहिए। तो यहाँ पे मैं अपने इयररिंग्स निकाल रही थी और इयररिंग्स हमेशा ऐसी चीज़ होती है जो आपको हमेशा आप सोचते हो कि ये निकालो और पहन लो डिफरेंट डिफरेंट, बट मेरे साथ हमेशा ऐसे होता है कि मैं ना जब भी सोचती हूँ कि आप पहनो तो सारे मिक्सअप होते हैं और मिलते नहीं हैं जो चीज़ चाहिए होती है। तो मैंने सोचा इसी को रख लेती हूँ। तो साथ में मैं आप लोगों को दिखा भी रही थी कि मेरे पास क्या-क्या है। अगर आपको ये पूरा कलेक्शन देखना है तो यू कैन आस्क मी, तो मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूँगी और आपको मैं वहाँ अच्छे से ट्राई करके दिखा दूँगी।
तो दोस्तों दिस वाज द बॉक्स जो कि काफ़ी यूज़फुल है because इसमें इस तरीके से डिवाइड करने वाले काफ़ी, इसको मैं क्या बोलते हैं I don't know, but हाँ आप इसमें ना डिफरेंट तरीके के डिफरेंट शेप्स और साइजेस में आप इनको डिवाइड कर सकते हो और अपनी चीज़ों के अकॉर्डिंगली इसका बॉक्स का साइज़ बना के रख सकते हो। तो इसमें छोटे-छोटे जगह पे आप छोटे-छोटे इयररिंग्स डाल सकते हो, चाहो तो रिंग्स भी डाल सकते हो। मैंने इसमें सारे इयररिंग्स सेट कर लिए थे एंड साथ में फिंगर रिंग्स भी सेट कर ली थी। और ये हो गया था इवनिंग का टाइम और अब लग गई थी मुझे बहुत तेज़ की भूख, तो I was searching something healthy. तो ये kabir का पिटारा है और इसमें से मैं सर्च कर रही थी कुछ हेल्दी खाने को, because मैंने अपने लिए कॉफ़ी बनाई थी तो मैंने सोचा क्या खाया जाए साथ में। तो आज अगेन मुझे ये भेलपूरी वाला पैकेट मिल गया है, तो अब मैं बस यही इंजॉय करूँगी। और अगेन यहाँ पे सर्च हो रही थी kabir के लिए कुछ, तो मैं चाह रही थी कि उसको भी कुछ हेल्दी दूँ because उसको भी कोल्ड था, तो इस वजह से। तो एनीवेज़ यहाँ पे फाइनली हम दोनों ने ही भेलपूरी खाया था। और अब मैं दिखाती हूँ आपको, मैंने ये बॉक्स arrange कर लिया था। तो लुक एट दिस, ये बहुत ही अच्छे से arrange हो गया। और, और मैंने सारे इयररिंग्स इसमें रखे थे, साथ में फिंगर रिंग्स भी रखी थी और साथ में जो भी बिग साइज के लाइक झुमका होते हैं, चाँद वाले टाइप के इयररिंग्स होते हैं, वो सारे मिक्स होकर रखे हुए थे। बट इसमें arrange करने के बाद ये काफ़ी अच्छे से सेपरेट सेपरेट हो गए और I am so happy with it because मैं सोच रही हूँ एक और इस तरीके का बॉक्स ऑर्डर करने का, because उसमें मैं बिग चीज़ें जैसे नेकलेस होते हैं या फिर छोटे-छोटे <clears throat> चेन्स होती हैं, पेंडेंट सेट्स होते हैं, वो रखने का प्लान कर रही थी। और इसमें भी काफ़ी boxes like three to four boxes खाली बच गए थे। और यहाँ पे हो गया था इवनिंग का टाइम और I was preparing घी, क्योंकि मैंने एक दिन पहले इसका मक्खन निकाल के रख लिया था और अब मैं मलाई से घी निकाल रही थी। तो बस मैं थोड़ा सा यही शेयर कर रही थी आपके साथ। और यहाँ पे हो रही थी मेरे डिनर की प्रिपरेशन। तो यहाँ पे आज मैं बनाने वाली थी खिचड़ी टाइप समथिंग, तो जो कि चने की दाल की खिचड़ी बनाने वाली थी। तो देखिए यहाँ मैंने चने की दाल आफ्टरनून में ही इसमें भिगो दी थी और साथ में राइस भी भिगो दिए थे थोड़ी देर पहले। तो बस मैं इसका एक पुलाव टाइप रेसिपी बनाऊंगी और प्रिपेयर होने के बाद आपको दिखाऊंगी कि कैसे बनी है। तो रेसिपी तो शेयर नहीं कर रही, अगर आपको रेसिपी देखना है तो मैं आपको, आप मुझे कमेंट्स में बताना, तो मैं आपके साथ पक्का शेयर करूँगी। तो यहाँ पे this is my dinner today. तो मैं बस यही चने की दाल की खिचड़ी खा रही थी विथ ग्रीन चटनी। तो गाइज़ ये हो गया था नेक्स्ट डे मॉर्निंग का टाइम और आज मैं प्रिपेयर कर रही थी kabir के लिए काठी रोल, पनीर काठी रोल। तो मैंने पनीर की भुर्जी काइंड ऑफ पनीर पहले से प्रिपेयर कर लिया था, उसको मैंने थोड़े से कैप्सिकम और प्याज के साथ फ्राई कर लिया था। तो यहाँ मैंने लगा दिया था एक पराठे में ग्रीन चटनी एंड साथ में टमाटो सॉस। और ये देखिए, ये जो पनीर का हमने फिलिंग बनाया है उसको भी इसमें अच्छे से डाल दिया था। तो दोस्तों आप लोग चाहो तो इसमें थोड़ा सा लेमन भी डाल सकते हो, मेयोनीज़ भी डाल सकते हो, बट kabir को अभी कोल्ड है इस वजह से मैंने ना ही इसमें लेमन डाला था, ना ही मेयोनीज़ डाली थी और ना ही कोई अलग से चाट मसाला वगैरह डाला था, because ये नुकसान करता है अदरवाइज़। और यहाँ इसको मैंने अच्छे से फोल्ड कर दिया था, साथ में इसमें फॉयल पेपर से इसको रैप कर दिया था जिसमें ये नीचे ना गिरे मसाला। तो गाइज़ आज ये kabir का लंच में जाने वाला था और मॉर्निंग मॉर्निंग में जब भी वो जाता है <clears throat> स्कूल तो वो कुछ खा के नहीं जाता है, और जब से वेदर चेंज हुआ है तो हम सभी का गला भी ख़राब है, तो इसलिए वो मिल्क भी पी के नहीं जाता है। तो मॉर्निंग में मैं उसे समटाइम्स ड्राई फ्रूट, समटाइम थोड़े से बिस्किट या मखाने दे देती हूँ। और इसलिए मैंने लंच बॉक्स में दो काठी रोल रख दिए थे कि अदरवाइज़ उसे कब समटाइम्स ज़्यादा भूख लगेगी देन. तो गाइज़ आज का ये लंच बॉक्स प्रिपेयर हो गया था, तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और मैं इसके शॉर्ट वीडियोस तो रेगुलरली ही डाल रही हूँ और स्पेशली आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए मैं जल्दी उठा करती हूँ आजकल और kabir का लंच प्रिपेयर करती हूँ। तो दोस्तों फाइनली kabir चला गया था स्कूल और मेरे हस्बैंड भी ऑफिस चले गए थे, तो मेरे पास था थोड़ा सा खाली टाइम, तो मैं यहाँ पे टाइम पास कर रही थी। अगेन मैंने सेकंड हैंड में भी मेहंदी लगा ली थी और ये मेहंदी थोड़ी सी मिक्सअप सी हो गई थी बिकॉज़ मैं साथ में कुछ काम भी कर रही थी। तो दोस्तों टाइम हो गया था अराउंड इलेवन ओ क्लॉक का और मुझे लग रही थी तेज़ भूख, तो मैंने सोचा अपने लिए भी ब्रेकफास्ट प्रिपेयर कर लेती हूँ। तो आज मैंने अगेन ब्रेड ऑमलेट बनाया है और साथ में बन रही थी चाय। तो यहाँ पे देखिए आज मैंने नया फ्राइंग पैन यूज़ किया है ब्रेड ऑमलेट बनाने के लिए। इसमें ऑमलेट तो काफ़ी अच्छा फ्लफी सा मोटू सा बन जाता है, बट इसको टर्न करने में ना बहुत मेहनत लगती है, लाइक टूट जाता है मैक्सिमम टाइम। और यहाँ पे देखिए चाय बन रही है और चाय तो काफ़ी टेस्टी लग रही है मुझे अभी भी, लाइक वीडियो <laughs> एडिटिंग करते टाइम भी लग रहा है कि यार चाय मिल जाए। तो यहाँ पे देखिए ये दो तरीके का, लाइक एक मैंने जो kabir का सैंडविच बनाया था तो उसमें फिलिंग बच गई थी थोड़ी सी, तो मैंने वो भी लगा ली थी एक ब्रेड के ऊपर, और एक ब्रेड के साथ मैं खाने वाली हूँ ऑमलेट। तो गाइज़ आप लोगों को पता है बच्चों का कुछ भी बच जाता है लाइक खाने पीने का सामान, तो हम ही लोग फिनिश करते हैं।
क्या है?
जल्दी गेट अप।
ये क्या?
क्या है?
ये क्या है?
हम
ये क्या चीज है?
क्या है?
नाइट सूट तो नहीं लग रहा है।
हम्म, नाइट सूट नहीं है तो क्या है?
ये क्या चीज है?
हैप्पी क्या है दिखा तो दो। अरे वाह, ये आपको कब से चाहिए था? इसमें फोर है ना? फोर सर्कल है ना?
हाँ।
अभी चला के दिखाना आप, ठीक है सबको? अभी पहले चेंज कर लो, लंच कर लो, देन ओके। हैप्पी।